करें ये फसाना शहीदों की बाते वो गुजरा जमाना गुजरा जमाना कहां से शुरू हम पर रही फसाना शहीदों की बाते वो गुजरा जमाना कहां से शुरू हम करें ये फसाना शहीदों की बाते वो गुजरा जमाना आजादी गुना है बताया गया था हजारों को पासी चड़ाया गया था सर्फरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजू कातिल में है इंकिलाब जिंदाबाद तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूँगा नमस्कार बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास कारिक्रम शहीदों की बाते वो गुजरा जमाना में मैं हूँ शहला निगार और मैं हूँ आपके साथ रवींद्र सिंग रवींद्र ये तमाम वो नारे थे जिने हम सदियों से सुनते चले आ रहे हैं बच्पन से सुनते चले आ रहे हैं और इन नारों को इन वीर गाथाओं को आज भी जब हम सुनते हैं तो हमारे मन में वही जूश और वही वलवला फिर से पैदा हो जाता है प्रसार भारती सेंटरल आर्काइब्स के जरीए हमने इनहीं लम्हों को समेटनी की कोशिश की है जी हाँ सदियों को लम्हों में समेटा तो नहीं जा सकता लेकिन रवींद्र एक जायजा लेने के हम लोग जरूर कोशिश कर रहे हैं प्रसार भारती के सेंटरल आर्काइव्स के जरीए बिल्कुल 1857 की क्रांती के बारे में तो आपने सुनाई होगा ये वो क्रांती थी जिसने फिरंगियों को ये एहसास करा दिया था कि मेमान नवाजी करने वाले भारतिये अगर अपनी पर उतराएं तो दुश्मनों के भी चनाजे निकाल सकते हैं और इस क्रांती की लडाई में असंखे भारतियों ने अपना बलिदान दिया था रवींद्र तमाम भारतिये जो थे अपने घर बार अपनी सुक संपत्ति सब को छोड़के क्रांती की इस लडाई में कूद पड़े थे बिल्कुल ये वही क्रांती है जिससे पूरे देश में फिरंगियों के खिलाब आवाज बुलंद होने लगे थी पाहिए शुरू करते हैं एक बार फिर से इस कार्टम को जिसका नाम है शहीदों की बाते वो गुजरा जमाना अपनी आजादी को हम हर्गिस मिटा सकते नहीं सर कटा सकते हैं लेकिन सर जुगा सकते नहीं रवीन राज भी जब हम इंटर्नेट पर या फिर किताबों में पढ़ते हैं आजादी के बारे में तो हमें करांथी की उस लड़ाई में पता चलता है और जवानों की कुर्बानियों के बारे में हमको पता चलता है लेकिंशेला एक खास बात यहाँ पर ये भी है कि प्रसार भारती के सेंट्रल आर्काइवज जब उन तस्वीरों को आपके सामने रखता है तो एक बार फिर से वो लह में जहन में ताजा हो जाते हैं और इसलिए 1857 की क्रांती से जुड़े हुए कुछ लम्हें आपके सामने पेश करने जा रहे हैं आईए देखते हैं उन लम्हों को जब ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत की जमी पे कदम रखा था तो उसके पास जरा भी जमी नहीं थी व्यापारी बन कर आने वाले ब्रिटिश लुटेरों ने धाई सो बरस के अरसे में अपनी जड़े मजबूती से भारत में जमा ली थी और सियासत की शत्रंज पर राजो रजवाडों को महुरों की तरह इस्तमाल करना शुरू कर दिया था वहीं लाल किले में जिन्दगी के आखरी समय गुजारता हुआ मुगल बात्षा शेहनशाय हिंद कहे जाने वाले 82 साल के बुढ़े का राज एक छोटी सी पट्टी तक सेमित रह गया था जबकि दिल्ली से 40-50 मील दूर मेरट चाउनी में भारती सिपाईयों में गाय और सुवर की चर्बी लगी हुई नई पंदूकों ने हलचल पैदा कर दी थी दूसरी और मेरट से लगभग 300 मील के फासले पर नए गवर्न जनरल लॉर्ट डलहोजी ने जहासी के महराज गंगाधर राव की 23 साल के बिद्वारानी लक्षमी बाई के गोदलिये पेटे को राजगदी सौपने से इनकार कर जहासी पर इस्ट इंडिया कंपनी का छंड़ फैराने का फैसला कर लिया था पर रानी को ये कताई मंजूर नहीं था यही वो समय था जिन में 9 से 11 मई के बीच होने वाली घटनाओं ने डिली के 82 साल के बूरे बादशा जहासी के बिद्वारानी और मेरट के नाराज से पाहियों की जिंदगियों को रसी के रेशों की त साथ फूट पढ़ा अंग्रेजों ने इस धमाके को गदर कहा जबकि भारतियों ने आजादी की लडाई बताया बारूत की चिंगारी तो 29 मार्च को ही पढ़ गई थी बैरकपूर की अंग्रेज छावनी के नौजवान सिपाही मंगल पांडे ने नए कार्तूस इस्तमाल करने से इनकार करते हुए अंग्रेज अपसरों पर हमला कर दिया था जिसके बाद मंगल पांडे को फासी दे दी इस शहादत ने फिरंगी सेना के भारती सिपायों के सोय हुए जजवे को जैसे ठोकर मार कर जगा दिया विद्रो की लहर बैरकपूर से मेरट होते हुए दिल्ली के लाल किले तक जा पहुँची और कुछी दिनों में बगावत की लपटें बंगाल से लेकर राजस्थान औ विदेशी हुक्मरानों की चूले चर्मरा उठी जासी की रानी लक्षमी भाई आजादी की लड़ाई में महिलाओं की शिरकत का एक प्रतीक बन गई आजादी का ये जोश बेरहमी से कुझला गया गाउं के गाउं जला दिये गए और अंगिनत लोग सर्याम फासी पे लट सत हो गया एक साल बाद भारत के राजकाज को ब्रिटेन की राजशाही के हवाले करके ब्रिटेन की महरानी विक्टोरिया मलिकाए हिंदुस्तान बन गई सामराजवादी सत्ता ने अब अपने शिकंजे को मजबूत करने की योजना बनाई मगर 1857 के धमाके से अंग्रेजी राज में जो दरारे पड़ गए थी वो पलस्तर के नीचे बरकरार रही अब भारतियों ने एकता की धागे को पहचानना शुरू किया था क्योंकि आजादी के जरों के उनके सामने खुनने लगे थे पराधीमता से टकराने के लिए एक ठोस जमीन तयार करने की कोशिश में अनेको कवी कलाकार आरे समाज जैसे समाजिक आंदोलों और विवेकानन जैसे विचारकों को जन दिया जो कि राजनीती में भी दिखाई देना ही था वतनपरस्त भारतियों के एक तपके ने 1885 में भारती रास्टी कॉंग्रिस की निव रखी जो कि जल्धी आजादी के जन आंदोलन का एक मजबूत दस्ता बनने वाला था इस बीच फिरंग्यों ने बाटो और राजकरों का खालिश अंग्रेजी फार्मुला अपनाना चालू किया 1905 में बिटिश ने बंगाल को दो तुकडों में बाटने का फर्मान जारी किया देश भर में स्वदेशी की नारे गुंजुटे कमान अब उत्साही गरम पंथियों के हाथ में आ गई इन में भी सबसे तीखी और बुलंद आवास थी बाल गंगा धर दिलक दी बाल गंगा धर दिलक ने अपने अख़वार केसरी को फिरंग्यों के खिलाप लड़ाई का मंच बनाया तिलक को देश निकाला देकर मानले भीज दिया गया 1916 के एतिहासिक कॉंग्रिस अधिवेशन में उन्होंने नारा दिया स्वराज मेरा जनसिद अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा सारे देश में एक अलग तरह की फिजा बन गई थी बस इंतजार था एक नायक का कर दोखे यूपर काल करे तो यह मन या भी मान या लान या लेकर दोखे यूपर काल करे तो यह कि मोहंदास करम चन गांधी 1915 में दक्षिन अफ्रिका से भारत पहुचे और देखते ही देखते गांधी जी ने आजादी की लडाई का रंग रूप बदल कर रख दिया लहरू वल भाई पटे और मौलाना आजाद उनके इर्दगिर्द इखटापने लगे साकर रोक मां संहे मन में निम्दा नाकारे के निरे दुनिया की सबसे बड़ी सामराजवादी ताकस से लड़ाई के लिए उन्होंने अहिंसा का इस्तमाल किया वो पलकुल अनोखा था और उनका मूलबंत्र था सत्याग्राई और अहिंसा के साथ जल्दी कुछ और चीजें आजुडी दलित उधार, हिंडू-मुस्लिम एकता, आत निर्भरता और महिलाओ का उत्थार जिविया थकिया साथ न बोले और तर्द लाव जाले आचेले मैं इस्टमे जन्द तो ते मैंने गईएगे फीड़े पनाई जानेगे अम्रतसर का जालिया वाला बाग 13 प्रेल 1919 बैसाखी का दिन और दुपहर का वाग और अंग्रेज वाउज के चनल टायर ने बाग को खेल लिया और नियात्ती भीड़ पर तब तक गोलिया चलाने का हुक्म दिया जब तक गोलिया खत्म है इस कतले आम में बच्चों बुड़ों और महिलाओं समेथ लगभग एक हजार लोग मारें करें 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 महात्मा गांधी ने नारा दिया था अंग्रेजों भारत छोड़ो और रवींद्र इस नारे के बाद जैसे जन सैलाब उमर पड़ा था तमाम नौजवान तमाम लोग जो है वो करांती की इस जंग में कूत पड़े थे बिल्कुल शहरा और फिरंग्यों के माथे पर शिकन आ गई थे कि आकरिए इस आंदोलन को कैसे रूखा जाए आपको बताते कि 1857 के बाद 1922 का भारत छोड़ो अंदोलन सबसे विशाल और सबसे तीव्र अंदोलन साभित हुआ 1919 में दो काले कानून भी पास किये गए भारतिय स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी के प्रवेश और नेत्रत सम्हालने के साथ ही आंदोलन ने एक नया मोडने लिया था और यह संघर्ष अहिंसा के सिध्धान पर शुरू हुआ था सन 1920 में असायोग आंदोलन इसका सबसे पहला मजबूत कदम था और फिर यह अहिंसक संघर्ष 22 वर्षों तक चलता रहा लेकिन 1942 के आतियाते ऐसी परिस्थितियां उत्पन हो गई कि बिटिश हुकूमत पर भारती नेताओं का विश्वास टूड गया और उन्हें लगने लगा कि आजादी के सारे आश्वासन केवल एक धोखा है वही दूसरे वर्डवार में जापान के शामिल हो जाने से ब्रिटेन की हालत दिगरने लगी 15 फरवरी 1942 को सिंगापूर में 85,000 बिटिश सैनिकों ने जापानी सैनिकों के सामने हतियार डाल दिये निता जी सुबास चंद बोस की आजाद हिंद फौज जापान के साथ ब्रिटेन के विशाल भारती समराज का द्वार खटकटाने लगी आखिर ब्रिटेन के उस समय के प्राइम मिनिस्टर चर्चिल ने सर स्टाफोर्ट क्रिप्स को भारत की राजनितिक गतिरोत को दूर करने के लिए भारत भीजा 22 मार्च 1942 को सर इस्टाफोर्ट क्रिप्स भारत पहुचे और उन्होंने 20 दिनों तक भारती नेताओं से बातचीत की लेकिन उनके प्रस्ताव को किसी ने भी स्विकार नहीं किया महत्मा गांधी ने कहा कि क्रिप्स के प्रस्ताव ऐसे बैंक के पोस्टेटेट चेक हैं जो जल्दी ही दिवालिया होने जा रहा है इस प्रस्ताव को अस्विकार करने से यह हुआ कि ब्रिटिशर और भारती नेताओं के बीच मद्भेद और बढ़ गए पूरे देश में असंतो शाओ अप्रेल 1942 में देश की यह परिस्थिती देखकर महत्मा गांधी के विचारों में भी उग्रता आने लगी और वो इस निश्कर्स पर पहुँचे कि भारत से ब्रिटिश शासन तुरंट समाप्थ होना चाहिए ब्रिटिश सरकार के वाइदों से अब उनका विश्वास हो चुका था बुचायते थे कि ब्रिटिश शासकों को तुरंट भारत से चले जाने के लिए मजबूर किया जाना चाहिए महात्मा गांधी की यह उगरता देखकर कुछ लोगों ने उन्हें शान्त रहने की सला भी दी लेकिन गांधी जी ने उसे अस्विकार कर दिया गांधी जी ने इस पस्ट कहा कि यदी मैं इस समय चुक बैठा रहा तो मुझे अपने अंदर की आवास को दबा देना होगा जबकि मेरी अंतरात्मा कहती है कि मुझे अकेले ही इनसे लोहा लेना होगा महात्मा गांधी की इस खुली चनौती को सुनकर सारा विश्व आश्यर चकित रहे गया साथ अगस्त 1942 को बंबई में कॉंग्रिस मासमिती की बैठक आयो जित हुई भारत छोड़ो प्रस्ताव पर काफी लंबी वहस हुई आखिर आठ अगस्त 1942 को महासमिती ने दो वाक्य का प्रस्ताव भारत छोड़ो भारी बहुमत से पास कर दिये इस प्रस्ताव का पास होना ही भारत छोड़ो का श्री गणेश होना था बंबई के ग्वालिय टैंक मैदान में आयोजित सभा को संभोधित करते हुए गांधी जी ने अपना एतिहा से गभाशन दिया था जिसने अगले ही दिन आजादी का महामंत्र फोग दिया था गांधी जी ने कहा था कि अगर आजादी मिल सके तो मैं तुरंत इसी समय सुबह होने से पहले आजादी चाहता हूँ मैं पूर्ण स्वतंत्रता को छोड़ कर इस से कम किसी और चीज से संतुस्ठ होने वाला नहीं हूँ यहाँ पर मैं तुम्हें एक छूटा सा मंत्र देना चाहता हूँ तुम इसे अपने हिर्दय में बैठा लो ताकि तुम्हारी हरसास इसकी अभिवेक्ति करे हो मंत्र है करो या मरो या तो वो भारत को स्वतंत्र करेंगे या इस कोशिश में अपनी जान दे देंगे हम अपनी गुलामी के स्थाइत्व का जीवन देखने के लिए जीवे नहीं रहेंगे गांधी जी का यह मंत्र सारे देश में बिजली की गती से वी जादा तेज फैल गया लेकिन उधर ब्रिटिश सरकार भी तैयार थी 8 अगस 1942 को भारत छोड़ो प्रस्ताव पास हुआ और 9 अगस की रात को गांधी जी सहित समस्त बड़े नेता बंदी बना लिये गया गांधी जी को आगाखा महल पूना में कैद करके रखा गया और बाकी नेताओं को एहमद नगर किले की जेल में अंदोलन के अग्रणी नेताओं को गिरफतार करने के बाद फिरंगी सरकार को ये लगने लगा कि अंदोलन की आगब ठंडी पढ़ जाएगी वहीं दूसरी पंक्ती के नेताओं के सामने सबसे बड़ी चुनोती ये थी कि ग्वालियर टेंक मैदान में आखिर जंडा फहराएगा कौन लेकिन उसके बाद जो हुआ उससे अंग्रेजों के पैरों तले जमीन खिसक गई फिरंगियों की सभी चालों को मात देते हुए ग्वालियर टेंक मैदान में एक वीरांगना ने जंडा फहराया और इस वीरांगना का नाम था अरुना आस्वाले उस दिन क्या हुआ कैसा माहौल था अई सुनते हैं उन्हीं की जुबाने मुझार मुझा कान करना कर दो तूर। सबस्राइब है अप्सक्राइब अबंधित प्रेसिट्डेंगे खाश्म, अए जिए गार्ट्र-ट्रीकारेब दोला है, तो उन्हें तो रखे पीचिए, बीजिए प्रखे निचिक्षा में से लिएवारब तो प्रेसिए, चुछा कि देन में इस गाली थे ले जा रहते हैं, वो असवा सहाम कुपीं देगा है उसमें, मांब उसमें थे थेक्सिम बेगरी, देखने कि हमनी कि उसके कहा जाते है क्योंुछा थे है। बिच्चुरिय अप्रस, विए अबना सुभा में, वहां पर सणना पता है, मलकुल सुभा के उते हैं. तो मैंने दिखा कि उट्रीन ख़ई भी हैं, और मैं जाके दर पॉनन अजाग के, के ख़ई हुई. मैंने बसी कहा कि, हम भी कुछ करके दियर देखाएगी, तो हमने उसका चबाब में कहा कि चलो कि जिन्ना पहला रहे कि हम नहीं कोई भी तरचानदा तर पॉन जाते थी, समस्ते थी कोई नहीं कि तुदुद्ध है, ये कोच गया है. इसलिए पहाँ चली के ख़ई हम तयारे थे, पुलीस, तो दिस्परसे किजी, मैं एंठी पुलीस, तो अमने उसका किले आंस वे अंटुद्ध थी, मैं जो बन्हें पुलीस थी, उसके पुलीस, नहीं दो दी कोई भी तर खूंए और ये उपर्ण येज लिए पुलीख। कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि नौ अगस की दोपहर डेड़ वजे प्रमुख नेताओं को लेकर रेलगाडी बंबई से एहमद नगर पहुची स्टेशन पर सन्नाटा था सभी गिरपतार नेताओं को बिटिश सिना के अधिकारी एहमद नगर के ले मिले गए थे और उन्हें वहाँ नजर बंद कर दिया इस कारागार में सरदार पटेल, आजार, आसिफली, सैयद महमूद, गोविद बल्लपंद, डॉक्टर गौश, शंकर देव, डॉक्टर सीता रमया, कृपलानी, आचार नरेंद्र देव और डॉक्टर महताप कैद में रखे गए पंडित नहरू ने अपने वुस्तक डिस्कवरी ओफ इंडिया इसी जगह लिखी प्रखर क्रांतिकारी पटवर्धन बंधुओं के ग्रहनगर के नागरिक भी खामोश नहीं थे चात्रों, यूकों और किसानों ने जुलूस निकाले आंदोलन को संगठित रूप से चलाने के लिए गुरिल्ल दल की इस्थापना की गई पुलिस ने इस्कूल और कॉलेज के छात्रों को मुख्य रूप से निशाना बनाया सोसाइटी इस्कूल के छात्रों द्वारा जंड़ा फैराने की सूचना मिलने पर पुलिस ने स्कूल इमारत के उस भाग को ग्रीस लगा कर चिकना बना दिया, जहां ज़ंडा फैराने की संभावना थी. पटवर्धन भाईयों ने कुट इंडिया मूमेंट को सार्थक गती दी थी. क्रांतिकारी और नौ अगज जैसे अकबार निकाल कर ब्रिटिश राज के अंधेरे में चेतना की जोती जलाए रखी. आजादी की लडाई अब अपने अंजाम की तरब बढ़ चली थी. एक छोटे से नारे से गांधी जी ने समूचे देश की भावना को प्रगट कर दिया. नारा था भारत छोडो, क्विट इंडिया. गांधी जी ने अब अंग्रेजों के विरुद अंतिम संघर शेरने का फैसला किया. आज़ादी की बातों को, आज़ादी के गीतों को जब भी हम सुनते हैं रवींद्र, तो इन शब्दों में कुछ ऐसी बात है कि हमारा ज़ो है जजबा फिर से एक बार देश के लिए कुछ कर गुजरने का कर बैखता है. युवा पूरे जोशक रोश से भर जाते हैं, क्या सुचते हैं आज के युवा देखते हैं? मेरा इवतन, सानती का उन्नती का प्यार का चमन, इसके वास्ते निसार है मेरा तन, मेरा मन ऐवतन, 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 ऐवतन मेरा मुलक मेरा देसे मेरा ए वतन सानती का उन्नती का प्यार का चमन मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन सानती का हुनती का प्यार का चमन इसके वास्तेनी सार है मेरा मन, मेरा मन एवटन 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 जाने मन जाने मन जाने मन तो प्रसार भारती के सेंट्रल आर्काइब्स का हमारा ये खास कारिक्राम आप सभी को कैसा लगा इसके लिए आप हमें मेल कर सकते हैं हमारा email address है दूरदर्शन आर्काइब्स एट जीमेल डॉट को यहीं नहीं सोशल मीडिय के जरिये भी आप अपने सुजाओं हमें भेड़ सकते हैं हमारा फेस्बूक आइडी है www.facebook.com श्लैस डीडी आर्काइब्स हमारा ट्वीटर है www.twitter.com श्लैस डीडी अंडरसकोर आर्काइब्स हमारा यूटूब एड्रस है www.youtube.com हमारा इंस्टाग्राम एड्रस है www.instagram.com श्लैस डीडी आर्काइब्स इंडिया दूर्दर्शन अभिलेखागार की एक्स्क्लूसिव डीडीज और सीडीज आप ऑनलाइन भी खरी सकते हैं हमारा ऑनलाइन एड्रस है www.prasarbharatiarchives.co.in यही नहीं आप इसे Amazon की website www.amazon.in से भी खरीद सकते हैं यह DVDs और CDs आप हमारे दूर्दर्शन के प्रमो केंद्रो, आकाशवानी केंद्रो, दिल्ली हार्ट और नई दिल्ली के आकाशवानी भवन से भी प्राप्त कर सकते हैं तो क्रांती की इस लड़ाई में असंखे भारतियों ने रवींद्र अपने जानों की कुर्बानिया दी थी इन तमाम यादों को कुछ लम्हों में समेट पाना तो नामुंकिन है आदे पौने घंटे में हम कैसे समेट सकते हैं लेकिन शहला हमारा सफर कहां अभी खत्म हो रहा है हमारे सफर का तो अभी आगाज हुआ है अभी अपने कुछ अन्यकारिक्रमों में आगे जो एपिसोड्स आएंगे उसमें अपने दर्शकों को और भी यादों से रूपरू कराएंगे बिल्कुल इत्यास के पन्नों की बहुत सारी कही और बहुत सारी अनकही बातें उसे आपको भूभू कराएंगे तो फिलाल दीजिए अजाज़त नमस्कार चैन्हें कि बातें वो गुजरा जमाना कहां कि बातें वो गुजरा जमाना आजादी गुनाहें बताया गया था हजारों उपासी चड़ाया गया था